नमस्कार मैं उरीन कुमारी पब्लीक एश्याम आपका स्वागत है वक्त है उत्तर प्रदेश की पाँच बड़ी खबरों का पहली खबर की और चलते हो बता दे बुलंशेर में चंदर प्रकास सिंग जिलादिकारी ने ठंड में रोड किनारे रहरे लोगों को कंबल बाटे है जिलादिकारी ने जगद जगद जाकर रेन बसे राओ के लोगों से हाल चाल भी पूछा है आपको बता दे शीतकारी लहर के चलते तापमान में गिराबट आई है जिसके चलते ठंड ने लोगों को ठिटूरने के लिए मजबूर कर दिया है जिससे देखते हुए जिलादि अधिपंदित के रिपोर को अधियर और जिपर अली आइस एक अडिक स्ट्केस्श ऩल्ग नेन दाले कर जेंद केंदेमरी देश्ट्रइख जो निहां不 taught आप जो जो गरीब लोग है उनको कमबल बितरन रात में किया जा रहा है आप खुद निकले हैं रात को बितरन करने के लिए देखे आप जानते ही समय बहुत कड़ा के कि खंड पड़ रही है हमारे पुरे जर्पद में सत्रानका दिंकायों में 21 रहन बसेरे बनाए गए है इसके अलoff है जितने हमारे जिला एस्पिताल में खुर्जा के हॉस्पिकल में जितने हमारे बसकते हैं महा भी हमने रहन बसेरे बनाए हुए है उद्देश यह है कि इस ठबले में कोई बात पे ना सोए और यह दितोई सोता हुआ पाया जाए तो उसको रहनवसेरे में रखा जाए आपने स्वयम देखा होगा रहनवसेरों में हुने गरम पानी की बेवस्था कराई है रजाई है कंबल है अच्छे आपकी चारपाई है इ उनको यह भी कहा गया कि रोज खाने की बेवस्था हो और मानिय मुख्यमंत्री जी ने और उत्तर पुदेश सरकार ने ऐसी बेवस्था की हुए जितने भी कोई पाप्र गरीब हैं उनको कंबल दिया जाए पूरे जन्पद में नग्मद आथ हजार से अधिक कंबल जो प्रतिदी ने बेवस्था में कोई कमी ना रहे जाए जाता है दोसी ख़वर के और चलते हो बता दे खुरजा के गाहां गोविला में आयुजित प्रधान मंदिर नरिंद मोदी द्वारा चलाई जा रहे विक्सित भारत संकल्प यात्रा का आयुजन किया गया है इस मुहीम का मुख्यो देश खर घर जाकर सरकार द्वारा चलाई जा रही सभी योजनाओं के बारे में लोगों को जानकारी देने का मुख्यो देश है कारिकरम में मुख्यते थी सांसर डॉक्टर महीश शर्मा और आर्पी सिंग केंदर विमान प्रबंधन और पूर्विधायक विजिंद सिंग रहे कारिकरम को संबोधित करते हुए डॉक्टर महीश शर्मा ने मोदी सरकार की योजनाओं का वड़न किया है आयो दिखाते हैं पर हमारे समधाता प्रदीपंदित की रिपोर्ट इनका सागत वोधी जी का भाशन सुना है ना उननने का 22 को अध्यमत आना अपने पाच के मंद्र में जाकर राम भजन करना राम दुन करना शाम को पांच डीपक जलाना अब हम शपत लेंगे इस शपत के बाद ही सभी लोग अपने विक्सित भारत संकल्प यात्रा ये हमारे देश के यशश्वी प्रधान मंत्री मोदी जी की गारंटी का रत है जो आज गाउं गोविला में आया हुआ है और इसका जो महत्व है वो लोगों को ये है बताना कि गाउं में प्रतेग व्यक्ति जो पात्रता में आता है उसको योजनाओं का लाब मिले दो हजार चौबेस तो जनता जनादन है और सब जानती है कुछ बताने की जरूरत नहीं है हमारे देश के यशश्वी प्रधान मंत्री मोदी जी और उत्तर प्रदेश के तपस्वी मुख्य मंत्री योगी आदित नाज जी के नेतों तुम्हें डबल इंजन की सरकार लगातार आगे बढ़ रही है विकास का पहिया लगातार आगे बढ़ रहा है और ये हो सकता है के विपक्ष डगमगा रहा हो चर्मरा रहा हो और गट बंदन का भी प्रियास कर रहा हो लेकिन मुझे लगता है ये गट बंदन पहले की दरा फिर इस ब बहुत भागिशाली हैं जिने राम लला के दर्शन होंगे और राम लला आयोध्या में विराज रहे हैं ये भी हमारी सरकार में भारते जनता पार्टी की सरकार में ही संभव हो पाया है क्योंकि आपने ये देखा था कि पहले के लोग ये कहते थे के मंदर तो कहते हैं हम वहीं बनाएंगे लेकिन तारिक नहीं बताएंगे तो मैं आज उन लोगों को यह जवाब दूंगी कि मंदिर भी वहीं बनना है और तारिक बाइस जन्वरी दो हजाट चुकी है बहुत बहुत धन्यवाद पिसे सदिकारियों को पांच वर्ष में एक बार अपनी चल अचल संपत्ति काप ब्योरा देना होगा यह ब्योरा इकतिस जन्वरी तक वार्षिक संपत्ति विवरें स्पेरो पोर्टल पोर अनलाइन देना होगा अभी तक फीसे सदिकारियों को पांच वर्ष में एक बार अपनी चल अचल संपत्ती की जानकारी सरकार को देनी पड़ती थी और चौती खबर के और चलते हो बता दे अपराद और अपरादियों पर प्रभावी प्रहार के लिए मशूर शहर के नए पुलिस आयोगत अखिलेश कुमार की प्रातिमिक्ता गरीब और आसाहाई लोगों को न्याय दिलाना है उनका कहना है कि पुलिसिंग को बहतर बनाने के लिए थानों पर फर्यादी महिलाओं के प्रति पुलिस के विवहार को सुधारने में प्रनुक्ता से काम किया जाएगा और आखरी खबर के और चलते हो बता दे गैंक्सर विनोद उपाध्ये को उतरप्रदेश पुलिस ने धेर कर दिया है बिती रास्त एस्टियप की बदमास से मुटभेड हो गई इसमें माफिय और शार्प शूटर विनोद कुमार उपाध्ये की गोली लगने से घायल हो गए बाद में उनकी मौत हो गई बता दे गैंक्सर विनोद कुमार उपाध्ये पर गोरकपुर पलिस में एक लाग का इनाम खुशित किया गया था विनोद अपना एक और संगटिन गिरो बना का जनपद गोरकपुर बस्ती संद कभी नगर लखनों में कई संसनी खेज हत्या की घटनाओं को अंजाम दे चुका है ऐसी उत्रप्रदेश की तमाम जानकारी के लिए देख तेरे पब्लिकेशन न्यूस नमस्कार